पंजाबी की मसाल है गर को आगला की गर के चराख से को मेरे एक कजन है उनको ना मतलब के 18 एर का मतलब के कजन था मेरा उसको हाट की प्रॉब्लम थी बड़ा हमने रिसर्च की यहां पर यह दोधार सोलंगा वाकिया तो काफी रिसर्च की डॉक्टर नहीं ही का जी आपके इस में नहीं आ सका हाला कि इंडिया में पता नहीं कब से 256 से चल रहा है मेरे कजन और उनकी फैमिली गई थी एक्स्टर वीजा नहीं देते हैं आपको बता है स्ट्रिक है डॉक्टरों की बकाइदा वो प्रिस्क्रिप्शन लगती है कि इस पेशन को और उनके वालसा में एक म किसी होटर के पास बेर वैसे उनसे अपका राब्ता मेरे कजल से हां मिलता रहता हूं मैं तो हमने भी अगर उनका करना हो अपने चैनल के तुस्तुर से या हमने इस इस experience को अगर हमने मतलब recording करना हो तो वो कर सकते हैं ब बाता हां मैं करता कका दूंगा उनको वह आप इन्होंने रिकॉवर कर लिया इंडिया है ना वो अपनी स्टडी पर बड़ी मैं कहता हूं रिसर्च करते हैं और वो बकाइदा उसको बेतर करते हैं बहतर तर बहतर मैं भी दूबी गया था मेरा तरीबर छे मीने का विज़र्ट राट ट्रांजेट वीज़ा मैंने उद्र सर्च की वहां पर इंडियन मुझे काफी मिले उपड़े यार पुलाइडली तरीके से आपसे बात करते हैं आप खुश होता है आपका दिल खुश होता है यार यह गयर नहीं वहां पर जाके कौन सी मैं का हरान होता हूं दूबी में आप भी जाएं तो आप इस तरह वालब के स्टेट फॉरवर्ड रहें आपसे पूछूंगा आखिर क्या वज़ए के फार्मसी ऑफ दा वर्ल्ड की अगर बात की जाए तो हमारी नेबर कंट्री भारत का नाम है आज भी सतर फीसद अद्विया जो है वो हमारी नेबर कंट्री पूरी दुनिया में मैनुफेक्चर करके एक्सपोर्ड कर रही है कैसा देखते हैं भारत कितना आगे है स्टेम फार्मसी में हमारे बेसिक यहां पर हुकमरान जो है वो आगे बढ़ने का मुकई नहीं दे किसी को पहली बात तो यही है दूसरी बात यह भारत इसलिए आ गया है कि वहां पर लोगों का इतहाद बहुत है यहां पर लोगों का इतहाद नहीं है पुलिंग बोड़त है लेक पुलिंग बहुत ज्यादा है जिस विए से कोई लोकल आप फार्मसीटिकल उठा कर देख करड़ते हैं है उतनी रिकॉर्मिन उसमें डोज नहीं हुती जतनी उस पर अगर 100mm लिखा है ना जैसे आप निकालने 25 अटा साकदाल होना चाहिए लोकल जो फार्मसीटिकल है उसमें 500 mais आप येज़ जादा ही नह Baby स्कान जालते हें हैं डि़कеко हर मुलक में होती है कर्वशन लेकिंग यहां बहुत ज्यादा है मेरे साहब से तो बस इसी वज़ा से करंड यह है कि वहां पे इसलिए ज्यादा लोग मनलब के फार्मासूटिकल बहुत आगे जा चुके हैं क्योंकि वहां पे हकुमत बड़ी स्पोर्ट करती यहां की कुमत स् को तुमाशा देखो वह वाला सीन है यहां अभी फार्मिसी में कितना आ गया है भारत मुझूदा करंड टाइम मेरे साहब से तो क्रीबन 70-80 परशन है हमसे आगे जो मालब हमारे यूनिवर्स्टी में भी हमें बताया गया है कि यही है मालब कि वहां पे तो बहुत ज्याद कोई पे नहीं करता किसी भी मेडिसन पर अदवएयात पर रिसर्च करने के लिए बकाईदा पैसे लगतेन जो हमारे यहां पर लगाती नहीं गूर्व्मिंट देती नहीं बेसीक अदवएयात पर वह कुम्मत को चाहिए मेरे साब से इस पर पीसा इनिवेस्ट करना चाहिए आने वाले दोर में हमारे लिए बड़ी सेफटी है जो इतनी बुमारियां बढ़ रही है उसमें हम बहुत पीछे हैं अभी भी डैंगी वगारा आजाए तो कितनी हलाकते हो जाए बहुत जादा होती है देख लिए अभी तक डैंगी एक नॉर्मल स्टेज है जो मतलब कि इतन होते हैं फीवर होता है बचे बिमार होते हैं मलकि उसकी वैक्सिनेशन प्रोपर नहीं होती वो जो गरों में आग गलीों में स्प्रे करते हैं वो फेक है सारा मतलब के मुझे समझ नहीं आती है क्या चल रहा है सर कल परसो मैं इसी मार्किट में एक बंदे का इंटर्विव कर रहा था उसने का मैं भारत दो दफा गया हूं मैंका सर खेरियत से गया जाना हुआ आपका उन्होंने का कि मेरा बेटा जो है वो बड़ा बिमार था तो मैंने यहां पे हर होस्पिटल को विजिट किया तो मु कि प्रॉब्लम थी बड़ा हमने रिसर्च की यहां पी दोजार सोलंगा वाकिया तो काफी रिसर्च की डॉक्तर नहीं ही का जी आपके इसका ट्रांस्प्लाइट होना है आपको इंडिये जाना पुड़ेगा तो हम बकाइदा इंडिया में यह वहां पर अच्छे तरीके से इसका ट्रांस्प्लांट होगा वह अलम्दलिल्ला कि आप यह देखेंगे जो हार ट्रांस्प्लाइट है वह अभी तक हमारे मुलों में नहीं आ सका हलांकि इंडिया में पता नहीं कब से दोजार पांच छे से चल रहा है यहां पर मदला कि 20 साल होंगे तकरीबर आई थिंक प्रिस्क्रिप्शन लगती है कि इस पेशन्ट को और उनके वालसा में मैंने मामूग यह थे पास एक्सपीरियंस उन्होंने शेयर तो किया होगा कैसा रहा हुआ कि बड़ अच्छे से ट्रीड करते हैं डॉक्टर वहां पर अच्छा ट्रांस्प्लांट किया पैसे लगते हैं लिकिन एक सेफ्टी तो है ना और सबसे बड़ी चीज़ है इनसान सेफ्टी देखता है पैसा आज आपके पास आकल किसी और के पी पैसा तो आई जाते लिकिन मैं यह कहता हूं कि पैसे के साथाओंग भी हकोमत को इस पर द्यान देना चाहिए मेरे साथ मेडिकल तो वहां पे स्टेश किया और अच्छे से उनका ट्रेडिमेंट हुआ बकाइदा जिन डॉक्तर ने प्रैफर किया था वहां पर उनको बड़ा उन्होंने एप्रिशेट किया कि हाँ यह डॉक्तर आमें जानते हैं हम यूके में मुझलिफ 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 के स्टेज पे के लिगे मुझलिफ के मिलते हैं बाहर कंट्रियों में जाकर बकाइदा शो होते हैं विल्लाय से यह इलबहें जाता है रहता हूं तो वह Л大ạt कर शे चे अब हमने कर लीजिए इंटर्विव आपको खुदी वो शेयर कर देंगे किस तरह मालब के एकदम से उनको बेसी ना खांदानी प्रोब्लम है उनके मालब कि ना उनकी पहले बेटी को थी लेकिन वो मालब के शुक्र है कि वो इधर ही स्टार्टिंग में रिकॉवर कर लिया मैंडिसन से बाकि जो बेटा था उसका दरह लेट पता चला बस बस चल रहा है मतलब ठीक है वो कासी ना देखें आए दिन कोई ना कोई अब हमें मार्किट के अंदर एक ऐसा लोकल मतलब अगर हम देखें रोड़ शो करते वे कोई ना कोई एक परसन ऐसा जरूर मिलता है जो बताता है क मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए हमें पाकिस्तान से जो है वो भारत जाना पड़ा है सर मेरा क्वेस्चन यह है कि 75 साल उनको भी मिले 75 साल हमें भी मिले हम एक हस्पताल ऐसा नहीं बना सके आप हार्ट की बात करें लीवर ट्रास्प्लांट भी और भी बहुत सी ऐसी चीज़ जो बकाइदा रिकॉर्मेंट किया जाता है और अफसोस पते किस बात का है हमारा मीडिया यह चीज़े नहीं दिखाता है यही तो मसला है ना कि मीडिया भी कुछ थोड़ा सा सलो है इस मामले में कुछ हकूंबत के जो में में बनने हैं वो भी इसमें बहुत जारा पीछे च किसी को कि क्या करना चाहिए कैसे स्टडी को बेतर किया जाए कैसे शोबे को ज्यादा आगे लेकर जाया जाए जैसे दूसरी कंट्रियां मतलब के आगे जा रही हैं हमें भी मेरे साब से आगे जाना चाहिए पैनाडोल की शॉर्टिज देखनें भी कुछ अर्सा पहले कितन हैं वो कह रहे हैं हमने 2200 रुपे का पत्ता सेल की है हलांके दस रुपे की उसकी प्राइस है 200 200 परसंड उसको इतना महिंगा सेल किया है और लोगों ने करीद दी लेकिन आप यह सोचे नहीं गरीब आदमी क्या करें जो मुल्कुली गरीब है जैसे जो उंपडियों वाले हैं हैं वो कहां से खरीदें यह चीज़ें एक सिंपल पैंडोल की वो 200 पर रहेंगे जहां भारत पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट कर रहे हैं वहां हम भी क्यों नहीं ले ले लेते बारत से अकर सस्ती मिलती हैं अगर हमारी जरूरत पूरी बात है ना बात ही है कि हमारे जो यह आपस में मिल मलाब हो एक वो परानी मैंना कहते ह 형elング के दोर्ट की जो लड़ाईयें जग्ड़े उन्हीं पर ही डिपैंट का रहे हैं मेरे साब से इन्सान को पराने जो लड़ाईयां जग्ड़े हैं उनको खितम करके आगे बरना चाहिए मेरे साब अगर हमार्ण कातै तो मेरे साफ से वह बेतर करना चाहा रहे थे लेकिन हमारे जो उपपर सारी मीडिया है उपपर जो ओभुक्र करेंड इस टेंब नहीं आने देते हैं। एपल स्टोर जो है वह भारत में उपन हुआ है एलेक्ट्रिक कार जो है टेसला जैसी कंपनी वह भारत के अंदर जा लिए इनुने खुद टियार किया मेरे साथ मरस्डी यह पतनी ओडी यह शायद जो नहुने खुद बनाई है अब यह मैंने गाड़ी लिया अब फुद सोच करते हुए बंदे को कितनी तकलीफ होती है कि हमारे मुल्ग में इतने टैक्स है जगा टैक्स है बेसिक टैक्स नहीं जगा टैक्स है कि आप ट्रिपल प्राइस दे के गाड़ी खरीद रहें और दूसरी कंट्रियों इंडिया में देख लें मारूती है आल्टो है वहां पे चार लाग रपे की और हमारे दर आल्टो देख लें 32 लाग रपे कितना फरक है जमीन आस्मान का फरक है मलगे इनको कोई कंट्रोल करने वाला ही नहीं क्या लगता है अगर मेडिया यह सही इमिज भारत की बताने लगए तो क्या को फरक पड़ेगा अवाम को पड़ेगा ल अपने पाकिसान में रहा के पाकिसान के लिए कुछ नहीं करते हैं वह बाहर चले जाते हैं तो आप उन पर कैसे डिपेंड करते हैं किस तरह वोट डालते हैं लोग मुझे नहीं समझ आती किस तरह उसको स्पोर्ट कर रहे हैं उनको कोई ऐसा बंदा मैंनी करता है इमरान ख वो उनकी गॉवर्मेंट जो है स्ट्रोंग है कुछ कर रही है तो ही वाम उनको कुछ वोड दे रही है ना मेरे एक क्वेस्चन है यहां पर आपसे जहां हमारा मेडिया यह बताता है वो मिनौर्टी के बड़े है वहां पर वही सौधी आपशर स्वाण कंटरि वो अपनी कंटरी में बुलाकर उनों सिवल अवाard स्वाण कर चुक्ते हैं यही क्यों शब्ला neue ना मुंत पर इतना bajत्त है हमारे यही मुसल्मानों करए हप वो एक पंजाबी की मसाल है गर को आगला की गर के चराक से वो ही साहब है हमारे मुसल्मानों में भी कि हमारी लेग पुलिंग जो है ना वो बहुत ज़्यादा है जिस वज़ा से इसको खतम करना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए शौर देना चाहिए मैं तो कहता हूँ पहले सबसे पहले मुलक की जो एजुकेशन है उसको बहतर करना चाहिए शौर देना चाहिए बच्चों से लेके बड़ों तक अब देखो ना जो इंडिया है ना वो अपनी स्टडी पर बड़ी मैं कहता हूँ रिसर्च करते हैं और वो बकाइदा उसको बेतर करते हैं बहतर तर बहतर मैं भी दूबी गया था मेरा तरीवर्ण च्छे मीने का विजडर राट ट्रांजरेट वीजा मैंने उद्र सर्च की वहां पे इंडियन मुझे काफी मिले उपड़े यार पलाइडली तरीके से आप से बात करते हैं आप खुश होता है आपका दिल खुश होता है कि यार यह इस तरह बात करते हैं जिस तरह पता नहीं वहां पर जाके कौन सी महां हरान होता हूं दुबी में आप भी जाएं तो आप इस तरह स्टेट फॉरवर्ड रहेंगे बड़े इच्छे से बात करें हर एक से मैं मजब की बाता हूं मैं जब यहां से जा रहा था ना मनलग वहां आते हुए आप जिकीन माने अभी जहाद रन वे पे चल रहा था स्लोली स्लोली मतलब के और लोगों ने ऐसे मतलब के अपने जैसे करते हैं बैक छोड़ चीज इस तरह ठाके खड़े होगे जैसे बस में सफर कर रहे हैं मतलब के एक एमिरेट इतनी बड़ी एर लाइन है औ आ पो अदो आ पर झालब के खाल झाओ झालब Leah ज City पर मेरे बाद के देसा आउ ने को आपकिस्टानी बड़ा कुछ करना चाहता हूं लेकिन कुछ करना पार रहा क्यों हमें स्पोर्ट ही नहीं कर ८ मैं पार मुज़ से उत्हिया पता क्या दुब हैं आप पता है कि वीजे नहीं मिल रहे आप किस वीजे पर जाएंगे अभी रिसेंटली तकरीबन दो तिन दिन पहले एक परसन से मरी इसी मार्केट में मुलाकात हुई वो कह रहे मैं आट महीने पहले होके आए हूँ तो मैंने उनसे पूचा कितना फर्क लगा आपको तो यही कह रह तलीम है तलीम ही इनसान में शोर पैदा करती है अगर आपके बच्चे को अच्छी तलीम मिलेगी वो बढ़ा होगा अच्छे तरीके से उसको पता चलेगा उसको किस तरह उसने बात करनी है किस तरह लोगों की हेल्प करनी है बुक्स पढ़ते हैं सो नॉलिज मिलता है मैं यह चीजें पहले मेरे साफ से आम करनी चाहिए बाकी अलहमदलिल्ला मैं तो खुश हूं जो भी चल रहा है अच्छी लाइफ है लेकिन यह है कि मैं कहता हूं बाकियों को भी अच्छी होनी चाहिए लास्ट मैसिज देना चाहिए मैंने बहुट टाइम ले लिया आपका मैस जो मुसल्म कंट्रीज हैं वो हमें स्पोर्ट करें हमारे जो मुलक में